Hello friends, how are you? I hope all of you are very well. Today we have discussed about the third part of class 9th second chapter. अगर आप वीडियो पर नए हैं और आपने पहले और दूसरे भाग को नहीं देखा तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उनके लिंक से उन भागों को भी देख सकते हैं। आज हम शुरू करेंगे द इंडियन डेजर्ट, भारतीय मरुस्थल से। The Indian desert lies toward the western margins of Aravalli hills, यानी कि जो भारतीय मरुस्थल है वो कहाँ से शुरू होता है? जो अरावली की पहाड़ियाँ उनके पश्चिम भाग में स्थित है। It is an undulating sandy plain covered with sand dunes. यह क्या है? एक बहुत ज़्यादा रेतीला मैदान है और वहाँ पर क्या पाए जाते हैं? बहुत ज़्यादा सैंड ड्यून्स, यानी कि सैंड ड्यून्स का मतलब होता है बालू के टीले पाए जाते हैं। This region receives very low rainfall below 150 mm per year, यानी कि यहाँ पर बहुत कम वर्षा होती है, डेढ़ सौ मिलीमीटर से भी कम प्रति ईयर, यानी कि प्रति वर्ष। It has arid climate with low vegetation cover, यहाँ पर बहुत शुष्क जलवायु पाई जाती है और वेजिटेशन बिल्कुल भी नहीं मिलती। Streams appear during the rainy season, यानी कि जो नदियाँ होती हैं या वो केवल रेनी सीजन यानी कि वर्षा के समय ही दिखाई देती हैं। Soon after they disappear into sand as they do not have enough water to reach the sea. जल्दी ही वो बालू रेत में विलुप्त हो जाती हैं क्योंकि समुद्र तक पहुंचने के लिए उनके पास पर्याप्त पानी नहीं होता, पर्याप्त जल नहीं होता। Luni is only larger river in this region, यानी कि इस क्षेत्र में लूनी नदी है वही सबसे बड़ी नदी है। देखिए ये क्या दिया गया है, barchans covered with cover larger area but longitudinally dunes become more prominent near the Indo Pakistan boundary, यानी कि ये एक बारचान दिया गया है, ये क्या है, बहुत ही बड़े एरिया को कवर करता है और लॉन्गिट्यूडनली देशांतरीय विस्तारण का क्या है, ये भारत और पाकिस्तान सीमा के पास फैले हुए हैं या काफी प्रसिद्ध है वहां पर। If you visit Jaisalmer you may go to see a group of branches, यानी कि आप जैसलमेर घूमने जाते हैं तो वहां पर आप इसकी शाखाओं को देख सकते हैं। और जैसलमेर में आप वैसे भी जाओगे तो वहां पर बहुत बड़े बड़े रेत के टीले आपको देखने को मिलेंगे।
अब हम पढ़ते हैं द कोस्टल प्लेन्स, तटीय मैदान। देखिए तटीय, तटीय का मतलब होता है समुद्र तट से जो मैदान लगते हैं, समुद्र तट तथा पूर्वी और पश्चिमी घाटों के बीच में जो मैदान आते हैं उन वो क्या कहलाते हैं, तटीय मैदान कहलाते हैं। The peninsular plateau is flanked by stretch a narrow coastal strip, यानी कि जो प्रायद्वीपीय पठार है उनके द्वारा एक नैरो स्ट्रिप यानी कि संकरी पट्टी के रूप में तटीय मैदानों का निर्माण किया जाता है। Running along the Arabian Sea on the west and Bay of Bengal on the east, यानी कि दक्षिण में ये अरब सागर के किनारे और पूर्व में ये कहाँ पर है, बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में स्थित है। देखिए पश्चिम में तो ये कहाँ पर है, अरब सागर के किनारे पर स्थित है और पूर्व में बंगाल की खाड़ी के किनारे पर स्थित हैं। The western coast sandwiched between the Western Ghats and Arabian Sea is a narrow plain. देखिए जो वेस्टर्न घाट्स हैं, पश्चिमी घाट और अरब सागर के मध्य एक संकरी पट्टी बनी हुई है, वो क्या कहलाते हैं, मैदान कहलाते हैं, तटीय मैदान कहलाते हैं। It consist of three section. The northern part, part of coast is called Konkan, यानी कि इनको तीन भागों में बांटा गया है। द नॉर्दर्न उत्तरी भाग को क्या कहा जाता है, कोंकण तट कहा जाता है, जो मुंबई और गोवा के बीच स्थित है। The east central stretch is called Kannada plain, जो मध्य भाग है उसको क्या कहा जाता है, कन्नड़ मैदान कहा जाता है। While the southern stretch is referred as the Malabar coast, जो दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है, मालाबार तट कहा जाता है। The plains along the Bay of Bengal are wide and level, जो बंगाल की खाड़ी के जो मैदान वो क्या है, तो चौड़े हैं। In the north part it is referred to as northern Circar, यानी कि जो इन मैदानों का उत्तरी भाग है उसको उत्तरी भाग को क्या कहा जाता है, उत्तरी सरकार तट कहा जाता है। एंड द साउदर्न पार्ट, जो दक्षिण भाग है उसको क्या कहा जाता है, कोरोमंडल तट, यानी कि कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। Large river such as Mahanadi and Godavari, the Krishna and the Kaveri are formed extensive delta on this coast, यानी कि इन तटीय भागों पर जो बड़ी नदियां महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी डेल्टाओं का निर्माण करती हैं। Lake Chilka is important feature along the eastern coast, यानी कि जो पूर्वी तट है वहां पर चिल्का झील है वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण झील है।
अब हम पढ़ते हैं द आइसलैंड्स यानी कि द्वीप समूह। देखिए भारत के दोनों तरफ जो भारत के पूर्व में बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह उसको क्या कहते हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहते हैं। और जो भारत के पश्चिम में स्थित है उसको क्या कहते हैं? लक्षद्वीप समूह कहते हैं। वो अरब सागर में स्थित है। You have already seen that India has a vast mainland, यानी कि भारत के पास बहुत ज़्यादा मुख्य भूमि है। Beside this country has two groups of island, इस क्षेत्र के अलावा यहाँ पर दो द्वीप समूह भी हैं। Can you identify these groups, क्या आप इनको पहचान सकते हैं? Locate the Lakshadweep island on laying close to the Malabar coast of Kerala, यानी कि उनको मैप पर लोकेट कीजिए लक्षद्वीप समूह को। देखिए आपको स्क्रीन पर अभी एक मैप दिखाई दे रहा है और ये देखिए जो पश्चिम में स्थित है, ये जो डॉट आपको दिखाई दे रही है ये क्या कहलाते हैं? लक्षद्वीप समूह कहलाते हैं। और जो पूर्व में है इस श्रृंखला को क्या कहते हैं? अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह कहते हैं। ये कहाँ पर स्थित है? देखिए बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में स्थित है। और ये कहाँ पर स्थित है? अरेबियन सी यानी कि अरब सागर में लक्षद्वीप समूह स्थित है। This group of island is composed a small coral island. देखिए ये द्वीप समूह है, यहाँ पर छोटे छोटे मूंगा द्वीप पाए जाते हैं, मूंगा द्वीप होते हैं। देखिए मूंगा एक समुद्री जीव होता है, ये उनके द्वारा निर्मित हैं। Earlier they were known as Lakshadweep, Minicoy और अमनदीव, यानी कि इनको पहले लक्षद्वीप या मिनिकॉय और अमनदीव नामों से जाना जाता था। In 1973 these were named as Lakshadweep, यानी कि सन 1973 में इनको लक्षद्वीप नाम दिया गया। It covers small area of 32 square kilometre, यानी कि ये एक 32 स्क्वायर किलोमीटर का छोटा सा एरिया कवर करते हैं। Kavaratti island is the administrative headquarter of Lakshadweep. जो कवरत्ती द्वीप है वो लक्षद्वीप का प्रशासनिक हेडक्वार्टर है, यानी कि और लक्षद्वीप की राजधानी भी क्या है? कवरत्ती है। Capital of Lakshadweep is Kavaratti. This island group has greater diversity of flora and fauna. देखिए यहाँ पर फ्लोरा एंड फूना की बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी यानी कि प्रजातियां भी पाई जाती हैं। The Pitti island which is uninhabited has a bird sanctuary. देखिए अनइनहेबिटेड का मतलब होता है जहाँ पर मनुष्य का आवास नहीं है। जो पीटी आइलैंड है, जो पीटी द्वीप समूह द्वीप है, उस पर एक बर्ड सेंचुरी बनाई हुई है, यानी एक पक्षी अभ्यारण्य बनाया हुआ है, वहां पर मनुष्य नहीं रहता।
Now you see the elongated chain island located in Bay of Bengal extended from north to south. यानी कि अब आप जो बंगाल की खाड़ी उसमें देखेंगे द्वीप समूह की एक बहुत लंबी चैन है जो कहाँ पर फैली हुई है, नॉर्थ टू साउथ, उत्तर से दक्षिण की तरफ फैली हुई है। These are Andaman and Nicobar द्वीप आइसलैंड, यानी कि इनको अंडमान और निकोबार द्वीप समूह कहा जाता है। They are bigger in size and more numerous and scattered, यानी कि ये साइज में बहुत ज़्यादा है और संख्या में भी ज़्यादा, न्यूमेरियस यानी कि संख्या में भी ज़्यादा है और ज़्यादा फैले हुए हैं। The entire group of island is divided into two broad categories, यानी कि इन द्वीप समूहों को भी दो भागों में बांटा गया। The Andaman is the north and the Nicobar in the south. जो उत्तर में उसको क्या कहा जाता है, अंडमान द्वीप समूह, और साउथ में जो दक्षिण में उसको निकोबार द्वीप समूह, और पूरे को मिलाकर अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह कहा जाता है। It is believed that these island are elevated portion of submarine mountains. देखिए ये माना जाता है कि ये डूबी हुई पहाड़ी चोटियां हैं, जो ये द्वीप समूह है ये डूबी हुई पहाड़ी चोटियां कैसे, देखिए अगर वहां पर कहाँ पर ये पहले टेथिस सागर था और फिर पहाड़ियां बनी, ऐसे पहाड़ियां होती हैं, तो समुद्र का जल स्तर जो बढ़ गया वो इतना बढ़ गया, और जो ये चोटियां हैं ये क्या कहलाती हैं अब अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो बची हुई चोटियां ये डूबी हुई पहाड़ियों के शिखर हैं, ऐसा माना जाता है। These island groups are of great strategic importance for the country. जो ये आइसलैंड ग्रुप हैं इनके लिए भारत या देश के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। There is great diversity of flora and fauna in the group of island too, यानी कि इन भागों में भी क्या पाई जाती है, जीव जंतुओं और पेड़ पौधों की। देखिए फ्लोरा एंड फूना होता है पादप एवं जंतु, इनका हिंदी मीनिंग क्या होता है, जीव जंतुओं की बहुत ज़्यादा प्रजातियां आपको देखने को मिलेंगी। These island lie close to the equator and experience equatorial climate and has thick forest cover, यानी कि जो ये है विषुवत रेखा के मध्य फैले हुए, इक्वेटर होती है विषुवत रेखा। देखिए आप अगर वर्ल्ड मैप पर देखेंगे तो ये भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा के बहुत ही नज़दीक है, इसलिए वहाँ पर क्या पाया जाता है, विषुवतीय जलवायु पाई जाती है और घने वन थिक फॉरेस्ट पाए जाते हैं, घने वन पाए जाते हैं। A detailed account of different physiographic units highlights the unique feature of each region, यानी कि जो हमारा देश है वहाँ पर विभिन्न प्रकार की भौतिक विभिन्नताएं पाई जाती हैं और सभी की अपनी अपनी विशेषताएं हैं।
It would however be clear that each region complements the other and makes the country richer in its natural resources. देखिए हर क्षेत्र की अपनी अपनी महत्वपूर्णता है या अपनी अपनी विशेषता है और ये देश को नेचुरल रिसोर्सों में धनी बनाते हैं, प्राकृतिक संसाधनों के रूप से भारत को धनी बनाते हैं। The mountains are major source of water and forest wealth. जो पर्वत हैं वो किस चीज़ का मेजर सोर्स है, प्रमुख सोर्स है वाटर यानी कि पानी और फॉरेस्ट यानी कि वनों का प्रमुख सोर्स है। The northern plains are the granaries of the country, यानी कि जो उत्तरी मैदान है वो भारत के खाद्य यानी कि फसलों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, अनाजों के लिए। They provide the base for early civilization. वो क्या करते हैं कि सभ्यता के लिए एक आधार है। The plateau is the store house of minerals which has played a crucial role in the industrialization of the countries. जो पठार है वो किस चीज़ का, खनिज पदार्थों का स्टोर हाउस माने जाते हैं और भारत में औद्योगिकरण के लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। The coastal region and island group provide the sites for fishing and port activities. देखिए जो आइसलैंड और है और जो तटीय मैदान है वो फिशिंग यानी कि मत्स्य के लिए, मछलियों के लिए और पोर्ट यानी कि बंदरगाहों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। Thus the diverse physical feature of land have immense further possibilities for development, यानी कि इन भू आकृतियों के द्वारा विभिन्न प्रकार की विकास किया जाता है। ओके, थैंक यू दोस्तों, ये तीसरा पार्ट भी कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करें।